लो बच्चो मैं अंगुष मुश्राब आपके साथ हमारे इस चैनल एजूसर कलबे आपका स्वागा देव तो आज से हमारे इस चैनल की उपर एक क्रैश कोर्स चालू होने वाला है तो और वह सिर्फ फिजिक्स के लिए होगा अभी तो हम लोग इस कोर्स में क्या करना वाले हम लोग अपने इस कोर्स में हर चैप्टर के टॉप एमसी की कुश्चन सॉल करके देखेंगे जूकि एक्जाम्स में आने के जिसके ज्यादा चांसे होंगे ओके तो हम लोग अठरा उनेस दिन तक यह अपना लेक्टर सीरीज चालू रखने वाले तो आप सब हमारे साथ बने रही हैगा आ गया और दिनों तक चलिए हम अपने कुश्चन नंबर वन की शुरुवात करते हैं कुश्चन नंबर वन आपको दिखाई दिया रहा होगा क्या लिखा सिक अंदर बोडी इस अलाओ टू स्लाइड ऑन फ्रिक्शनलेस ट्रैक फ्रों रेस्ट अंडर ग्राविटी दर ट्रैक एंड सीन अ सर्किलर लूप ऑफ डा ट्रैमेटर वन जिसे अगर फॉस्चन ने देखिए की आगे यह मैरा फ्रिक्शनलेस ट्रैक अब मेरा ऑब्जट जो स्लाइड कर रहा है शनलेसे दो उसको इन्कलाइन होना ही पड़ेगा थाकि ऑब्जट क्या उस पे से स्लाइड हो और उसका जो एंड है वो क्या हो रहा ह है शरकुलर सब्सक्सांन हर्यों मैं एंडवर उसका इस समझापय ठ्रट यंड अका से ओन्ज और लूप में हो रहा है तो वर शुल बी अम हईट क्यन सब्सक्राइब शूदी ऑगी था मैश successfully complete the loop okay चलिए अब हमने जब वर्टिकल सर्प्लर मुशन पढ़ा था तो हमने क्या देखा था कि हमारे पास तीन मेजर पॉइंट से होता है एक ये वाला एक ये वाला और ये वाला तो हमें क्या वालूम बढ़ता है कि हमारा जब ऑब्जेक्ट इस पोजिशन पे होता है हम जब आइए पॉजिशन पूजिशन प्रोड़ हो देड़ं वह यहां पोशिद्र के बाद ही वटिकल सर्गुलर मोशन कंप्लेट कर पाएगा सकस्पुली सिक्शुल ही मींस वह इन दून ही पोजिशिटं में पोशिन कब lattice के बाद भी अब मेरा जो ऑब्जेक्ट माल नीजे यहां से स्लाइड हुआ स्लाइड होके यहां पे आ गया इसके अंदर जो है इसका वेट एमजी नीचे की तरफ जा रहा है उपर की तरफ क्या जा रहा है इसका एम इसका अपॉन आर सेंट्रिफिबल फोर्स क्यों नीचे का एंदर क्योंकि इसके अंदर स्ट्रिंग नहीं है ओके तो देखिए तो मेरे को रिलेशन में क्या मिल जाएगा M v square upon r equals to mg mm cancel दोनों साइट से v square equals to rg क्या मिल गा मेरे को नगर इसको एक point तो इसको point b बोल दे दाओ मैं अभी मेरे track क्या है frictionless है frictionless track पर एक चीछ क्या होते है वहां पर energy lose नहीं होता कभी वहां पर energy lose नहीं होता तुम लोंको इस question में conservation of energy का के यूज़ कर सकते हैं अपनी हाइट को निकालने के लिए देखिए कैसे दूटू कंजर्वेशन आफ एनर्जी कंजर्वेशन आफ एनर्जी क्या होता है आपर कानेटिक एनर्जी स्पुटंशल अगेश्ट इक वुइंट ऑप एंटेश्चा आजानेक पहले तो इसकी तो जीटो नेखी प्लस इसका वेट mg नीच्छे की तरफ और इसकी है यह हाइट है उपर है सर्फिस से तो यह कितना हो जागा एंजी एच इपल्स टू यह हाफ एम वी बी स्क्वेर प्लस पोटेशल एनर्जी एट पॉइंट भी अब यह कि एंजी इसका वेट हो रही सिर्फिस से कितना उपर है डायमेटर डी से का तो एंजी इंटु एंटू कि हो गया एंजी एच हाफ एम वी कितना मेले मेरे को अंडर रूट आर जी का स्क्वार प्लस एम जी डी तो यह मेरा आर जी का स्क्वार रूट से स्क्वार निकल लाएगा तो क्या मिल देगा मेरे को सिर्फ आप एंजी आर अपान टू प्लस एंजी डी और यह एंजी एच मैं दोनों साइट से करता हूं एंजी एंजी का मने काल के कैंसल गर देता हूं कर सकता हूं ना ओके तो यह में लिगा है मेरे अच इकोल स्टू बसके अर अपान्ट टू प्लस डी अब रॉप अगर यहां पर ऊपर तुका मल्टिप्लाइ करूँ तो ऑपर क्या मिल जाएगा डायमेटर निच्छे फूर यहां पर डी तो यह का आ प्याँ और फॉर मतलब मेरा हाइट मेरेको मिल गया है जो इतना समझा आप सब को आप सब भी मिरे साथ में लिखता है जिससे कि आपको भी समझेगा अच्छे से एकदम चलिए नॉम्बर टू पे आईए पुशन नॉम्बर टू देखिए ठीडा नॉम्बर टू क्या बोल रहा है a body is moving a body is moving along a circular path with variable speed it has a radial acceleration a tangential zero acceleration both tangential and radial अब कोशन में लिखे है कि गुलिया body is moving along a circular path मेरा जो बाडी है वो एक circular path में move कर रहा है अब जी मैं रपाड यह है अब इसका जो speed है वो वेरिये बले यहां पे information दिया हुगा कि इसकी speed जो है variable variable speed के हमेशा याद रिखना कि हमारा acceleration जो है वो constant नहीं होता speed जब लिए वह लोगी acceleration constant नहीं होगा acceleration को constant करने के लिए या zero करने के लिए हमारे velocity को constant होना पुड़ेगा हमारे velocity को constant होना पुड़ेगा तो नहीं है आप acceleration zero है और नहीं acceleration constant है तो option c तो यहां पे निकल गया zero acceleration गा बसता है option a और बी यह भी रेडियर एक्सलिरेशन जो भी object कोई circular motion perform करेगा तो उसके पास radial acceleration तो नहीं है और नहीं चाहिए उसके पास radial acceleration और जब radial acceleration होगा तो उसके पास टेंजिंचेल एक्सलिरेशन भी होना चाहिए circular motion perform करने के लिए तो हमारा जो particle variable speed में घूम रहा है उसके पास क्या है रेडियो एक्सलिरेशन भी और टेंजिंचल एक्सलिरेशन भी है तो हमारा option d क्या होगा अंसर होगा जिसके पास दोनों है ओके चलिए कुशन नुमर थ्री प्या है यह शनमर त्री देखिए कुशन भी त्री क्या बोल रहा है अब बोर्डी इस ट्रैवलिंग एक्स इन असरफ एलेट इस रवल रहा है तो इसके पास क्या है और रहा है तो यहाँ पे एक्सलिए जिरो करने इवल ती बिल कुल दी मत करना आफ सब सब्सक्राइबिप क्या है तो इसके पास क्या रहा है और if it will be कश्ञा घंड पास क्या रहा है रहा एकलग क्या ही डिटिस्कास युडबत हो दो रहा ही में बिल धो दायर्क्शन हो गया यह सब्लेक्स हो गया ब्योयशन डिवया लेकिंग व्टेटि के पास तो आउटे एक सकते हैं डीर इसी स्ते यह नहीं होदा यहापिग जूंस टी यह वो रंग है क्यंकि कि इनवर एक्स लिंक आउट वर्ड एक्सलारीशन में रेडियल एक्सलारीशन का भी आउड वर्ड नहीं होदा वह आउड वेज टॉर्ड असे तरियो गाउगा तो अप्शन सी हमारा क्या होगा राइट अंसर होगा है जन इनवर्ड एक्सलारेशन ओकिया चलिए अब आईय हमारे अगले कुश्चिन पे कुश्यन नम्बर फूर कुश्चिन नम्र फूर देखी क्या बोल रहा है अ बॉड़ी ओफ मास अंड्रेड गाम ग्राम टाइड आट वन एंड ऑफ स्ट्रिंग हंडेड ग्राम का एक मास है जो एक स्ट्रिंग के एंड पे पांदा हुआ और प्रमिलर मुशन पफॉर्म कर रहा है चले गी मर लिख ले दे मास तू हंड्रेड ग्राम ग्राम टो Geez स्ट्रिंग के लेंध्ड ही या कितनी में मेटर मेरा क्या कर रहा है article मेरिक हो चिक्वल कर रहा है तेंशन दिया हूए स्ट्रिंग के लिपteल सब्गेंट पर सिवंट refuge है और क्या दिया हुआ है इस ज़स्ट अबल टू कंप्लिट असर्क्राइब और जी की वैल्यू दी हुई है अब देखिए अब यहां पर हमारा क्या बोला है लोइस पॉइंट हमको पहले से बोल कर रख था ना तो ज्यादा कुछ नहीं कर रहा है इस ज़स्ट अबल टू कंप्लिट अब्सक्राइब ना इस ज़स्ट अबल टू कंप्लिट अबला इस ज़स्ट पॉजिशन पे आने वाला है तो इस पॉजिशन के लिए हमारे पास क्या है इसका वेट मिल जाए मर को टी माइनस इंजी इग इसको टू एम वी स्क्वाइर अपॉन और ना इसके अंदर निकालना क्या था हमको अंगिलर वेलोसिटी निकालना था हूं तो टी माइनस एंजी जो दिया हुआ इसको हम लोग एमर ओमेगा स्क्वाइर भी लिख सकते हैं लिख सकते हैं ना सेंट्रीप्र फोर्स को टी के वैल्यू कितने दीए मेरे पास कि काम करी यह इसको भी ऐसा यूट में कर लिए ति मेरा 0.1 केजी बन जाएगा ग्राम को केजी में करने के लिए ऑल्वेस 1000 से डिवाइट चीजिए लिए उसको तो टी कितना मेरा 3.7 मैनज एम कितना है 0.1 जी कितना दीए 10 एम कितना है मेरा 0.1 यहां पर लेंथ ओर रेडियोस दुनों बराबर हैं इन्टु 3 ओमेगा स्क्रोर उमेगा निकालना है आंको तो 3.7 माइनगा विद्ट माइनश वान इकोल्स 2 0.3 ओमेगा तो 0.3 स्वेर तो ओमेगा स्वेर ये 2.7 डिएट बए 0.3 इसको स्वाइब रूट लोगो तो 3 आ जाएगा तो 3 रिदेन पर सेकंड क्या होगा इसका जो गया आंसर हो गया means option B okay समझा इतना चलीए question no. 5 देखे हम लोगा question no 5 के बोल रहा है a body of mass 500 ग्राम इस रूटेटिंग इन वर्टिकल सर्कल आफ रेडियस वन मीटर फिर से हम लोग इवन लिखके लेते हैं फाइव हन्रेड ग्राम बोला है रेडियस बोला है वन मीटर ओके वाट इस दिफरेंस इन इट्स काइटिक एनरजी अट टॉप इन दे बॉटम अब दे सर्कल इस बुपको काइटिक एनरजी गाडिफ्रेंस निकालना है वह किसी इसके बीच निकालना हों लोग देखके लेते हैं यहां अधिकल वाल लीजिए यह मेरा पॉइंट है यह मेरा पॉइंट भी अब मेरे को क्या हुआ है रेडियस तो दिया हुआ है वन मीटर ना और यहां पर वैलसी टी कितने होती है गुप आर्जी क्या है अब क्या इन दो नों के काइनटिक एनरजी का डिफरेंस का नति का होती है हाफ मीच्वार ऐसितí यहां तो बस फुत कर रोड़ यह का डिया अ minus kinetic energy at a minus kinetic energy at b किया बन जाएगा half m the square minus half m vb square 1 half m यह जो मेरा आ जाएगा वी यह कितना मेरा root rg का हो स्कुरेर माइनस डर्ट रूट फाइवार जी वोल स्कुर इसको सॉल कुरेगा तो उपर एंजी ए रिवेड़ेड़ बेटूर इसका बेस पॉमन कर तो उपर आजाएगा मैनस पूर माइनस टू एम जी आर अब इसका वैली पूट करो तो माइनस टू इंटू इसको भी तुम्हारा क्या बन जाएगा है जिरो पांट पाइफ के जी एसा उन्होंने बेंवर्ट किया तो जिरो पांट फाइफ इंटू जी की वैल्यू दियो यह नहीं तो 9.8 लेनी है इंटू र पर के चलना है लिए माइनस वन इंटू फूट इंटू वन अंजर आगया मैनस 9.8 जूल मेरा कानाटिक इंटू तो आप ऑप्शन डी में जा रहा क्रेक्शन कर लेना महां पे माइनस नी अप्शन के अंदर तो माइनस लगा देना तो आप्शन दी आपका क्या होगा राइ तो कुछन एक बार आप सब क्या करिये पढ़के लीजिए कुछन नुम्र सिप्स दिखे अ बोर्डी आप मास में असस्पेंड़ फॉम इस पंड़ परमुस्ट्रिम फ्लिंट मास MDA स्ट्रिंग लेंट यह व्ट इस मिनम अरिजॉन्टल वेलोसिटी यह शुट बीवन तो स्ट्रिंग लगी है स्ट्रिंग का लेंथ कितना होते है ल तो यहां पर रेडियस के जाए कि किस ने लिए है अले लिये तो रूट 5G L मेंस अप्चिन दिया पर लिया होगा राइट अनसर अफोगा ओके चलिया आ आते हैं ग।च्छन नूंबर 7 के उपर question number 7 question number 7 क्या बोल रहा है a body of mass M performing UCM means uniform circular motion uniform circular motion with frequency N along the circumference of the circle having radius R forces given by okay तो मेरा जो body mass M का है वो UCM perform कर रहा है frequency N दी हुई यह उसकी सब्सक्राइब कर रहा है इसका रिडिया रार सर्कंपनेस ऑफ दू सर्कल चलिए हम उसी कुछ नहीं करना इसके अंदर फॉर्स निकालना खोड़ा टाम चेंज कर गए फॉर्स क्या होता है मेरा में लिख सकते हैं तो अमेगा स्कूर में निकाल दूँगा तो यह बन जाएगा फॉर्स नंबर बी में देखिए कि फॉर्स पाइस्प्वयर एंड स्कूर एंड है लिके नहीं पर आद महीं तो हाँ फिर टैपिंग मिश्टे क्या वहां पर आल डाल दीजिए तो यह बन अपिंग इन तु एंड पॉके एफ चलि कुशन नमबर सेवन आपका हो गा है चलिया कुशन नमबर एट खोल की दिखे है यह कुशन नमबर एट भी इतना तफ निया कुशन नमेर एट भी एजी है देखिए बकेट कंटेनिंग वाटर आट साइट इस टायड टीन फॉर्स rope of length 2.5 meter means length दिया हुआ है कितना 2.5 meter is rotated about the other end in a vertical circle और वो vertical circle में हुआ है मतलब क्या होगा यही radius वादिया मेरा what should be the minimum velocity of the bucket at the highest point means V H की value निकालने है highest point so that the water in the bucket will not split और G के value दी है 10 meter per second square तो vertical circle motion परफॉर्म कर रहा हूँ bucket रेडियस एल और highest point को इसकी value कितनी है कि यह पूछा है तो highest point वे इसकी value कितनी होती है अंडर रूट आर जी आर की जगह पर कौन है एल जी है मिन्स रेडियस के मेरा length है ना string का ल जी एल कितना है मेरा 2.5 जी कितना है 10 तो यह कितना बन जाएगा 25 वेलोसिटी यह कितना आगा five meter per second ओके velocity वी अब इसी के साथ में लगा है question number nine विकित बिलकुल इसी के जैसे ज्यादा तफने सिफ नमबर बदल दिया अगर भाली तो अ bucket tight at the end of a 1.6 meter long string in a views fold in a vertical circle with a constant speed what should be the minimum speed so that the water from the bucket does not spill when the bucket is at highest position यहा पे भी बेलोसिटी कुछिए है highest position के उपर आर इंटू जी रेडियस दिया होगा 1.6 जी अपना 10 कितना हो गया 16 हो गया मैंसी ए 4 meter per second इन में आप्शन ए okay question number nine तक समझा आप सब को आप सब मेरे साथ में लिखते रहे जिससे कि आप सब कभी focus बना रहेगा और आप सब जितना हो सब के उतनी प्रैक्टिस कीजिए इस टैंब यह आपको बहुत ज्यादा टाइम में लिए प्रैक्टिस करने के लिए देखा जाए तो महाराश्य सरकार के तरफ से okay question number 10 question number 10 में क्या बुल रहा है again filled with water is reward in a vertical circle of radius 4 meter and water does not fall down the time period of revolution will be हमने अभी उपर के दो कॉश्चे नमें देखा कि water does not spill means पाने नीचे नहीं गिरना चाहिए तो किस पॉजिशन के लिए देखा हमने हाइस पॉजिशन के लिए देखा और इसके अंदर क्या करना हम को time period निकालना है revolution का और radius कितना दिया हुआ है 4 meter दिया हुआ हमको पहले से चलिए तो हमारा highest point पे velocity कितना होता है अंडर रूट आर जी होता है और वी के एक formula और होता है two pi r upon t तो t को वहां भेज दीजिए यह बन जाए गए two pi r upon v r g मिला है तो two pi r upon root r g मिला है अब यहां पर सिफ calculation है तो ध्यान देजिए calculation में कैसे कर रहा हुआ हूँ यह r जब root के अंदर जाएगा तो यह r square बन जाएगा ना मिन्स अगर मेरे को r को root के अंदर लेना है तो मुझे इसको square करना पड़ेगा ताकि वह भारा तो फिर से क्या बन जाए वह r बन जाए तो नीचे आर जी एक आर से एक आर कैंसल हो गया यहां पर आगया टू पाय अंदर रूट आर बाय जी ओके तो टू पाय आर के विदली कितने मेरी फूर डिवाइड़ बेट जी लेलो तो यहां पर कया मिल दाएगा मिलक्य को यह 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 भार आएगा फूर टू बन जाएगा तो है पस फूल पाय डिवाइड़ बाय 9.8 अब अगर आपके जानकारी के लिए अपको बता जिता हूं कि हम लोग पाई स्व्वेश्वेर की वेल्यू 9.8 लेते हैं पाइस्वेर की वेल्वियू 9.8 होती है तो इसका जो यह दिया एक time period हो क्या बन जाएगा 4 pi divided by root of pi square is equals to 4 pi by pi, pi pi cancel, क्या है यह 4 seconds में आपका option D, is the right answer time period का, okay question number 10 साल हो गया, अब यह question number 11 पे, question number 11, it's not a tough question very much, it is a very easy question, देखिए question number 11 क्या बोला है, अब car has a linear velocity, question number 11 क्या बोला है, अब car has a linear velocity V, और circular track of radius R, circular track of radius R, then it's resultant acceleration, इसका जो resultant acceleration होगा, यहाँ पे तो उसको radial acceleration होगा, यहाँ पे उसको tendential acceleration होगा, तो दो acceleration तो यह होगा, है, अब इसका resultant निकालना है, तो center से जाना पड़ेगा, basic factors पढ़ा होगा, आप सब ने, तो यह होगा, तो इसका resultant acceleration कैसे मिलेगा, a is equals to, इसका resultant है, a r square plus 80 square से मिलता है, okay, तो a r square के वहले कितने होती है, v square by r, the whole square और यह 80 square को a square लिख दिए है, इस question के लिए, a, okay, चलिए, और यह मेरा a, means resultant acceleration, तो मेरा option क्या आगा, option a is the right answer आगया, तो इस square by r, the whole square plus a square, my resultant acceleration, और यह question मेरे exam में आ चुका है, अगर मैं बोल दो, question मेरे exam में आया था, okay, चलिए, अब question number, 12 की बारे, question number 12 देखे, क्या बोल रहा है, question number 12 तो बोल रहा है, a car is moving, question number 12 क्या बोल रहा है, a car is moving in a circular track of radius 10 meter, with constant speed of 10 meter per second, velocity दिए, 10 meter per second, radius दिए, 10 meter, a plumb bob is suspended from the roof of the car, a plumb bob is suspended from the roof of the car by by a light rigid rod, one meter long, by a light rigid rod, one meter long, the angle made by the rod with the track, अभी हापे देखे, मेरे कार की रूफ है, यहापी क्या एक, light rod लगी है, one meter long, और इसके इंदर एक bob बंदा हुआ है, okay, bob बंदा हुआ है, और वो पहले से कहे suspended लिखा हुआ है आपर, means को किसी angle पर पहले से set है, तो हमें angle निकालना है, उसका क्यों track के साथ में कितना angle बना रहा है, तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, इसको resolve करना और solve कर लेना बहुत easy question है, इसका weight mg नीची के तरफ जाएगा, यहाँ पर जो force निकलेगा, वो क्या होगा मेरा, mv square upon r होगा, यहाँ पर इसका tension t होगा, और इसको over solve को रहाँ होगा, यह भी angle theta होगा, दोनों से होगा alternate angle theorem से, तो यह मेरा t cos theta बनाएगा, यह side t से जुड़ा हुआ है, और यह मेरा बन जाएगा t sin theta, अब अगर और अच्छे से देखना चाहेंगे, तो यह मेरा को मिल गया है, t cos theta, यहाँ मेरा बन जाए, mg, यहां मेरा को मिल गया है mg2 upon r, और यहां मेरा को मिल गया है t sin theta, इतना मेरे को मिल गया और इसके बाद में क्या करना है आप दोने हो क्या करें एक्वेट करें तो t cos theta equals to mg और यह t sin theta equals to mg square upon r अब यहां से क्या किजिए आप खुद solve करने की शुरुवात किजिए तो मैंने क्या किया इसको equation 1 ले लिया इसको equation 2 ले लिया तो मैंने क्या कि इन दोने को डिवाइड कर दिया तो मेरा answer क्या जाएगा equation 2 divided by equation 1 यह जाएगा 10 theta equals to v square by r g चलिए 10 theta v square कितने भी कितने मेरा 10 to 10 into 10 divided by r कितने मेरा 10 g कितने है 10 तो cancer okay कितना आ गया 1 आ गया तो 10 theta तो theta equals to 45 degree दीखिया हम बढ़ास आने से question number 12 तक पहुच गया और भी कि वेलसिटी दिया हुआ है आप दिया हुआ है मेरा जो बॉब मास हो सस्पेंडेड है टी कॉस्ट थिटा एंव इसको देखेंगे यहां पर जो है मेरा वो है टी साइं थिटा हुँ क्या कर रहा है और सेंट्रिपटल फोस की जगे पैर है सेंट्रिपटल फोस यह दो होता है और इसके आउट साइड में जो लग रहा है वी मेंस यह उसको रिप्रेजेंट कर रहा है as a centripetal force यहां पर यहां पर लेकिन यहां पर लगने वारा centripetal force ही है यह नहीं है कभी अगर एक्जाम में पूछ भी लिया तो यह टिक मार के मार के मता आना यह टी साइंधिव भाप के question में centripetal force always t होता है okay question number 13 के उपर question number 13 यह इसाई question है not so much tough question question number 13 a card is moving horizontal circular track with radius 10 meter with constant speed speed की value हो दिया कितनी 36 km per hour इसको meter per second में change करना तो 56 km पर हाँ और और कॉम लेकिस्स से multiply करेंगे 5 by 18 से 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 के मिटर पर सेकेंड में change हो जाएगा तो 18 तू जाएगा यह बन जाएगा 10 मिटर पर सेकेंड what a speed a simple pendulum is suspended from the roof of the car same piece location जैसा if the car if the length of the simple pendulum is one meter what is the angle made by the string with the track same solve करने बाद हमको यह मिलने वाला है 10 to equals to V square upon RG V के value कितने मेरी 10 into 10 R value 10 G value 10 equals to ऐसे questions में जहां पर सब 10 मिल रहे हो तो वहां भी भी G value 10 ले सकते हो 7 पिशली बार बोला था 10 दिया हो था भी लेना लेकिन जहां पर angle अगरा निकालने की बात आ जाए चलिए अब आता question number 14 पर चलिए फिर हमने question number 13 तक देख लिया अब जाते हम लोग अपने question number 14 के उपर question number 14 है वो थोड़ा theoretical question है उसके लिए थोड़ा हमको अपने ग्यान लगाने के जरूए ते question number 14 के लिए वह अच्छे खासे ग्यान के जरूए जाते हमकों को के question number 14 क्या बोल रहा है अब कहार इस मूविंगाना circular path that takes a turn if r1 and r2 are the reactions on the inner and outer wheels means r1 and r2 reaction दिया है यह किस के लिए inner wheel के लिए और यह किस के लिए outer wheel के लिए तो जब inner and outer wheel दिया हमने क्या किया मैंने circular track मान के चला और यहां के मैंने क्या किया है गाड़ी एजिम की और यह उसके wheels है थोड़ी 3D गाड़ी बनाते है तो इसके जो पीछे का चक्का है जो यहां पर है जो यहां पर wheel है उसका reaction क्या होगा R2 होगा उसका reaction क्या होगा R2 होगा और यहां पर wheel उसका normal reaction क्या होगा R1 होगा but R1 के side में जब आप देखोगे तो center की तरफ वह एक force और लगाता है अगर इस गाड़ी को बरुबर टर्न लेना है circular path के उपर तो वह आरवन है जो आरवन और friction force F है उन दोनों को balance करना वाला अकेला R2 है तो हम बोल सकते हैं कि हमारा जो आरटू है वो बड़ा होगा R1 से क्योंकि R2 अकेला इन दोनों को balance कर रहे समझे है आरवन और F इस सेट को balance कर और और टू पीछले सेट को balance कर रहे तो आरटू मेरा क्या होगा आरवन से बड़ा होगा मतलब मेरा क्या जाएगा option B मेरा right answer होगा ओके इतना भी डपोर्शन नहीं था यह चले कुशन नंबर 15 पर आते हैं हम लोग कुशन नंबर 15 कुशन नंबर 15 कुशन नंबर 15 बहुत इसी कुशन है पड़ी क्या लिगा अकार इस मूविग विदा स्पेड अफ वेलोसिटी 30 मीटर पर सेकेंड on a circular path radius 500 meter its speed increasing its speed increasing at the rate of 2 meter per second speed increasing at the rate of 2 meter per second the acceleration of the car अभी स्पेशन में देखे तो अधार दिया हुआ है शाग आपको confusion हुआ तो question number 15 जो मेरा दिया हुआ स्पीड दी हुई है कितनी 30 मिटर पर सेकेंड रेडियस दिया हुआ है कितना 500 मिटर its speed increasing at the rate of 2 meter per second the acceleration of the car acceleration of the car कुछ है अब जहां पर increasing at the rate की speed की बात है increasing at the rate of 2 meter per second देखे बड़ तो speed रहा है लिकिन value कौन से दिया acceleration की 2 meter per second तो जब भी इस sentence के साथ कोई means अगर acceleration आये तो आलवेज हो मेरा क्या होगा tangential acceleration होगा 2 meter per second ओके चलिए तो हमारे इसका net acceleration का formula क्या होता है V square by R the whole square plus 80 square V square कितना मेरा है यहां पर 30 divided by फाइव हंडेड मीटर दो होल स्क्वेर प्लस टू स्क्वेर ब्रैकेट में सॉल कर लो इसको अच्छे से थृटें टू तू से थो तो होल स्क्वेर प्लस दिस्टिएगा है कि अधनी लाईगी है कि इन नाइन उन मीरें स्क्वेर और क्वेरें हृती थे फैल प्लस देंडों कि अ利mek दो एक स्क्वेर टी ले कमिल जाएगा philosophy 81 by 25, अब जो इसको solve कर गोए बन जाएगा 9 by 5, means, answer is approximately 2.7 meter per second square, रोनेट एक्सलारेशन, okay, means मेरा option D होगा, इसका right answer, चलिये, आते हम लो question number 16 के उप्र है, किस पे, question number 16 पे, question number 16 के है हमारा, theoretical question है, a car is moving on a horizontal road में, be thrown out of the road, maybe thrown out of the road, is taking a turn, means, मेरा जो, अगर मेरे रपास, horizontal road का track है, और वो turn लेने ही वाला है, मेरा जो गाड़ी है, और वो बाहर, फेक दिया जाएगा, तो किसकी वेज़े से फेक दिया जाएगा वो, तो always ध्यान रखना, गाड़ी अगर कभी भी road के, उससाइड यही, में, उसका reaction balance नहीं होता है, उसका reaction अगर डगमगाया, तो यह गाड़ी मेरी बाहर जाएगी, तो आरवाने, आरटू में difference, means, गड़बड होगी, तब गाड़ी मेरी यहां से, बाहर फिक दी जाएगी, तो यहां पर जो option D होगा, मैं रख्या होगा, right answer होगा, due to the reaction of the ground, okay, चलिए, अबाते question number 17 के उपर, यह थोड़ा अच्छा question दिया हुआ है, question number 17, देखिए, a car of a mass 1000 kg, mass दिया है उनको, 1000 kg, on a circular road with a speed of 20 meter per second, speed दिया है 20 meter per second, its direction changes by 90 degree, after traveling, 628 meter on the road, चलिए, distance दिया हुआ है, हमको, कितना, distance कितना दिया हुआ है, 628 meters on the road, the centripetal force acting on the car, oh my god, हमको centripetal force निकालना है, क्या निकालना है हमको, centripetal force, fcp, चलिए, अब distance दिया हुआ है, अगर मेरे बूलो कि मेरे जो, गाड़ी है, और 90 degree पर turn लेगी, तो उसने कितना distance travel किया, हो किसकी value दे रहा है, 628 meter, इस आर्क की value दे रहा है, कि उसने इतना distance travel कर लिया, अब हमारी जब गाड़ी घुमेंगी, वह circular track भी घुमेंगी, तो उसने distance इतना travel किया, 628 meter, लेकिन जो angle बन रहा है, हो कितना बन रहा है, 90 degree means pi by 2 का angle बन रहा है, तो फिर इसका जो formula होता हमारा हो क्या होता है, s equals to r theta होता है, एस कितना दिया, 628, r हम को चाहिए, जरूरी बताएंगे आगे, theta कितना है, पाई भाई भाई 2, तो हार कितना मिल दागा मिल दागा, 628, into 2 divided by pi, अगर अच्छे से solve करें, तो 628 into 2 divided by 3.14, इसको उपर लेके जाईए, तो यह क्या बन जाएगा, 628 into 200 divided by 314, मैंने इसका जो उपर नीचे, 100 से multiply गर दिया, तो यह कितना है जागा, 2 जा, तो 200 into 2, 400 meter is the, means radius मिल को मेरा मिलिया, अब radius मिलने के बाद में क्या कर सकता हूँ, मास दिया हुआ हुआ है, तो f is equals to mv square upon r, m कितना है मेरा, 1000 kg, means 1000, यह कितना है मेला, 20 meter per second, 20 into 20 radius, 400 meter, अब देखे इसको, यह 2020 into 400 होगा, यह से निकल देगा, तो answer किया जागा, मेरा 1000 newton, में रा सेंट्रीटर, force, means मेरा option, b is the right answer, okay, चल्के, question number 17, complete हुआ, question number 18 के तरफ जाता हुआ, question number 18 को देखते है, question number 18 क्या बोलना चाहता है हम से, आप कार ओफ मास, 800 kg, मुव्स ऑन शर्कुलर ट्रैक अव रडियस 40 meter, मास दिया हुआ कार की कितनी, 800 kg, मुव्स ऑन शर्कुलर ट्रैक अव रडियस 40 meter, इप तक, रडियस, 40 meter, if the coefficient of the friction is, means, मुव की वैल्यू दिया कितनी, 0.5, the maximum velocity, the maximum velocity, with which the car can move, the maximum velocity with which the car can move, is, हम के अगर नहीं, velocity की value निकालनी है, तो जादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ हमको compare करना है, दिखिये, जब मेरा गाड़ी सर्कुलर ट्रैक पे होता है, जब मेरा गाड़ी सर्कुलर ट्रैक पे होता है, means, यहाँ पर, तो एक तो force हो भार लगाएगा, कौन सा, एम वी स्कुलर अपोन आर, अंदर हाड़ी सा कों सा force लगाएगा, Frictional force, यह तो common शी राते है, जब मेरा जो F हो किसके परावर हो गया, M d2 के अपोन आर के है, ना, अब अब अ, F जो होता है मेरा क्या हो, Mu into N होगा, यह मेरा M v2 क्वार अपोन आर होगा, n क्या बाता है मेरा mg होता है इसका जो normal reaction उपर के तरफ वेट mg नीचे के तरफ तो mu mg equals to mv square upon r mu कितना है मेरा m से m cancel cancel कर दो मेंको v निकालना है तो mu grv square तो v कितना मिल दागा मेरे को under root mu rg okay तो mu कितना है मेरा 0.5 r कितना है मेरा यहां पर 40 meter g कितना दिया हुए मेरा नहीं दिया हुए बहुत अच्छी बात है तो g ko ले लो 10 okay g ko ले लो 10 mass cancel कर दिया हुए क्या बात है चलिए अब इसको solve करो solve करने बाद answer कितना आएगा आप सब का 200 200 क्या हुए मेरा answer आया solve करने के बाद इसका answer कितना अचा जाएगा 20 into 10 200 square root 14 into 14 meter per second इतने तक्यत मिन्स 2 का spread root कितना होता है 1.414 into 100 यहां मतलो भार जाके 10 बनेगा into 10 कर दो 14.14 meter per second बन जाएगा तो इतना थोड़ा calculation याद रख़ो आप कि जो लगभर answer है आपको लॉगभू कहां पर मिलेगा डरना मत तो आप वो approximately answer नकालना यहां पर देखिए 14.14 और option में कहीं नहीं तो 14 कहां देखर option B में मिस option B के हमारा right answer है चलिए question number 19 की तरफ चाते हैं आपकार सम्टाइम्स ओवर टरंस आपकार सम्टाइम्स ओवर टरंस वाइल टेकिंग अट टर्न वैन इट ओवर टरंस मिस वो टर्न लेते समय ही ज्यादा टर्न कर लगता है मिन्स ओवर टर्न हो जाता है तो किसकी वज़ए से होता है जाए question number 19 option एक या दिया दा इनर वील विच लिव्ट लिव्ट ग्राउंड फर्स दा उटर वीड विच लिव्ट लिव्ट फर्स टॉप्शन सी बोद विविल लिव लिव ग्राउंड शेंबल्टेंशली ऑप्शन दी अधर वील अधर इनर वील और अधर आउटर वील करती है नई समझ में आ रहा तो केस को याद कर लेजिए option एसका अंसर होगा अब यह देखिए यह मेरी गाड़ी है कि यह इसके वील से गाड़ी के ओवर्टान करने का मतलब क्या होता है गाड़ी पलट जाना और गाड़ी जब भी पल्टेगी सेंटर के तरफ ही पल्टेगी समझे अगर नॉर्मल ग्रेक्शन अगरा मतलब बराबर रिने के बाद भी गाड़ी पल्टी हुई तो इट कर्मल रेक्शन अगर सब बैलेंस हुआ तो अंदर साइट पल्टेगी ओके तब तो हाफता आएगा इनेर विल सुरी यहाँ पर आएगा आउटर विल बट अगर गाड़ी भार के साइट जा रही है मिन्स ओवर टरंस यहाप जोड़ा मिस्टिक का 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 करेक्शन है क्य वहार के तरफ गई और टो अब दो फार के तरफ जाएगी ऑलवस इसा गाड़ी को मरी भार फिक दिया जाएका मिन्स चुरी यह भी लोगा यह पहले ग्राउंट छोटेगा मैंस गाड़ी मेरी क्या होगी ऐसे पलट जाएगी तो इनर वीर मेरा क्या होगा पहले मेरा option है क्या होगा अनाइटाइए लाधर इनर वीर लेज दर ग्राउड फरस्ट छलिए यह गोशिन फिर से रीखते हैं मैरा सररल रहा है यह मेरी कार है अब कार मेरी क्या और यह overturn हो रही है क्या और यह overturn हो रही है गाड़ी का पल्टी होना और गारी पल्टी का वोती है जब नॉर्मल रियक्शन बैलेंस नहीं होता है और पल्टी होके क्या होगी इस ट्रैक के भार फेक दी जाएगी तो ट्रैक के भार जब फेक हीगी तो सबसे पहले पल्टी होगी अगर आउटर वील ने मतलब मेरा ट्रैक छोड़ा ग्राउन के साथ में तो अंदर छोड़ायागा आगा अगर वो अंदर आगा होगा option है आपक्षिन नमबर 20 के उप़र चले वसले नमबर 20 कोशन नमबर 20 थोड़ा इंट्रस्टिंग करने देखें अप्वाइन केप अड्रोटेटिंग ग्रम फोन कैप आतरा रूटेटिंग फोन डिस्क मिन्स वो नहीं गा जिसके ऊपर हम पिन लगा देंगे तो गाना बजने लगता है उसको ग्रम फोन बोलते हैं डिसको बिशुसक बीजिद बीज तुस्ल वीजिड सकतने होगा अगर वो रोटी इंक अ क्या होगा कुछी आपर होगा दिवीड सब्सक्राइंपोर्ट के जया कर दो पर कर दोल वह थितृ तोट उनीज पिसे समय वह ने के लिए देन्हों पर चाहिए देन्हों। देस्क, इस देन डबल, मेरे अंगलर वह लिस्टे किया हो यह ग्रामो फॉन की डबल हो गई, तो यहां पर ग्रामो फॉन का कुछ नहीं करना है, अभी तो हम लोग को पहले पॉन को रिजॉल करने, तो यह मैंने कॉइन मान के लिए, यह कॉइन का नॉर्मल रियक्शन उसका वेट एमजी, रोटेट कर रहा है, तो यहां पर क्या जाएगा अमर, अमेगा स्पेर, और अंदर के तरफीसका फ्रिक्शनल फर्स के उपर यहां पर है तो फ्रिक्शनल फॉर्स तो लग रहा होगा, तो मेरे को क्या मिल गा मेरेट f-ks का बड़ाबर मिल ग़ा MR omegi sqare का बराबर मिल गए N क्स का बराबर मिल गए mg के बराबर मिल गए स के पराबर मिल ग गया oit f केतना होता है मेरा Mew N होता है और यह मेरा MR omegi sqare means Mew mg N की value MR omegi sqare M से M cancer हो गया तो mu g equals to r omega square अब ये देखिए कि हमको r omega square जैसे condition मिली तो angular जो है angular velocity कितनी भी change हुए है लेकिन दूसरे time के साथ में उसका product का भी चलिए होगा अब इस question में किया हमारा जो gramophone है उसका distance भी change हुआ है अगर पहले 8 cm था तो बाद में किया उसका distance भी तो change हुआ है अगर उसकी angular velocity बढ़ी है तो जो point रखा हुआ यहां पर उसके आगे बढ़ने का बढ़ने का बढ़ जो distance क्योंकि यह भी change हुआ है और यह change होने का पहले है अगर आपको बोलो कि 4 into 2 और 2 into 4 क्या होगा सेम यह होगा ना 4 into 2 1 into 8 क्या होगा difference नहीं हो कुछ answer और यह होगा समझे तो product दूनों का always same होगा बस के होगा values बतल जाएंगे उसके जो रख्यों है तो तो ओमेगा सो मेंगा डाश के वालू के है मेरी तू ओमेगा आई के वालू के है मेरी यहां पर दी हुई है कितने 10 मिटर पर सेकेंड वेट वेट इट दिया होगा ना एट एट दिया हुए और यह मेरा टूमेगा स्कट स्क parar है तो ओमेगा स्कूर तो व्र दिक हमेसा यह यहां रखीwriter अक्रूय प्रोडक्ट हमेशा सेम होता है किसी भी चीज का आपके हाइट मैं और आपके kाइट दस साल बाद भी उतना डिफरेंस रहेगा आप दोने की आज में बसके होगी नमबर बदल जाएंगे अगर आप बारा साल के हो और आपका डैट बीस साल के हैं तो जब आप 42 के होगा और फिफ्टी के होंगे तो भी डिफरेंस आट साल कही रहेगा सेम यहां पर प्रोडक्ट सेम रहने वाला है बसके होगे इसकी बेइल्वस बदल जाएंगे तो आजकन тех फेसी नोग कमपेर करके अंसर नीकाल सकते क्योंकि अन्सर नंसर थो हई है तो इपक लिए क्रेестट्क वर्ट उन्सलिखराओ पहले सेन। 21 के दीकी कुशन नबर 21 क्या बोला है आए शायकलिस्ट गोज राउंद इन शर्कलर पाथ शायकलिस्ट गोज राउंद इन शर्कलर पाथ असर पंफरेंस 343 मिटर शर्कंफरेंस 343 मिटर इन रूट 22 सेकेंड अगर वर्टिकल सरकल की बाद निकले और एंगल पूछा तो अल्वेस क्या लगाना है तेंट थेटा इकोल्स टू वी स्क्वेर भाई आर जी अपर हमारे बास वैलो सिटी नहीं है तो वैले सुटी हमको पले निकालना पड़ेगा तो वी इकोल्स टू ट यहां पर ध्यान दीजिए कोष्ट्षन में धोड़ा करेक्शन है वह जो 343 वहां पर आएगा 34.3 क्या आएगा 34.3 मिन्स जो मेरा सर कंफरेंस दिया हो कितना दिया हुआ है 34.3 तो मेरो भी तो मिलिया मेरा अब अगर मेरको इसी में से आर निकालना है मेरा जो वी इकोल्स ट है और पाए रपाण टी है अग्या तो मेरा को इसमें से क्या निकालना अपने आर की वैलियों निकालनी है कैसे निकालूंगा सर कंफरेंस वेडि बी थोड़ा सिंबल करते है स्को मेरा जो सरक्म्फरेंस तुब इसके बराबर होते है तो पाय आट की बड़ा बरा तो छर्क पॉट करना इसके अंदर बड़ा ऐसा नहीं से हैं ताकि मेरा कोशन साल हो जाए तो टेन ठीटा इस इकोल स्टू इसकर के वैलू कितने आज आ जाएगी 34.3 divided by root 22 the whole square into 1 upon यह आर जीवाल upon में न आर कितना मेरा 34.3 divided by 2 pi into 10 मैंने आपर 10 10 मान के लिया कोश्चन थोड़ा जल्दी सोल होगा 34.3 into 34.3 divided by यह 22 बन जाएगा इंटू 2 pi उपर जाएगा और यह 34.3 into 10 एक 34.3 एक 34.3 एक 34.3 के लोगया तो जब आप इन सब को solve करोगे पूरा तो आपको जो आंसर मिलेगा वो approximately 90.97 के आसपास मिलेगा 0.97 के आसपास मिलेगा 10 theta की value तो theta मेरी कितनी बन जाएगी approximately वो 1 के बराबर हो गया तो theta मेरी कितनी बन जाएगी 45 डिगरी डूंट टेंशन के आप सुचुए सर इतना बड़ा कैलकुलेशन के कैसे करेंगे आपको एक्जाम में लॉग बुक मिलेगा अगर और टेंशन की बात है तो आप इसको पाई को 22 बे 7 बिले सकते हो तो 22 से 22 कैंसल हो जाएगा जो 7 बचेगा उसको 34.3 से डिवाइड वार दे चला चल ूबुलेशन को 21 र्ष अजाते के सचन मर में ट्वंटे तो बिढ़ाs बिढ़ा ऐखे तो provenal 22 किसले तो हाएगा तरा पिडास लृड जैकलीश्ट इस ऌह टूभरेडियस नोविछA लेड से ऊगुडर धिडियोा पड़ से कितना दिया हुआ का 36 km per hour दिया हुए इस को मिटर पर सिक्टन न बाद हो तो 36 into 5 by 18 to 18 तो ये बंजाए गा 10 meter per second to velocity मिर को मिल गा 18 meter per second in order order to keep his balance he has to lean inwards from the vertical throw angle theta if g is given by g कितना दिया 10 meter per second square फिर से theta निकालना अगर vertical circle की बाता है है circular motion की बाता है track के उपर तो always क्या लगाना है 10 theta is equals to v square by rg okay तो फिर 10 theta v कितना दिया हुआ मेरा 10 into 10 means v square है r कितना मेरा 80 g कितना है मेरा 10 तो 10 से 10 cancel 10 by 80 means 1 by 8 10 theta तो theta कितना मिल दाएगा मेरे को 10 inverse of 1 by 8 ओके चलिए question number 22 मेरा क्या होगा 100 होगा आदे question number 23 पे बहुँद interesting question है means अब तक जितने के उनसे थोड़ा अच्छा question number 23 आप सब देख रहे है ना इसी टाइप की question आपके exam में आएंगे बस जाता है means वो जाता है tough questions नहीं होगा बस क्या होगा है concepts की जरू देती है उनकोशन से करने के लिए और देखेए a cyclist turn around the curve at 50 miles per hour means उसकी velocity दी हुए कितने 15 miles per hour if you double if you turns at double the speed if you turns at double the speed the tendency of overturn का यहां पर मतलब क्या फोर्स जो लगने वाला फोर्स होगा वो पहले से कितना ज्यादा होगा मैं इस टन लेता है उसकी जितनी फोर्स थी नॉर्मल स्पिट के दाद स्पीड बढ़ाने बाद उसकी फोर्स कितनी होगी कि ओवर्टन की तो मैंने क्या बोल दिया वी डैश स्पीड बढ़ाने वाला स्पीड है तो कितना बोले डबल बोला है इस पहले वाले स्पीड से दुगना कि तो वी डैश और मेरे को एब डैश निकालना है तो मेरे को f मालूम है f dash c निकालना है यहां पर अगर दूसरे लेंगज में बोलकर देखे तो क्योंकि वो circle पर turn ले रहा है तो fc नॉर्मल f कितना होगा मेरा mv square upon r और f dash c कितना होगा mv dash square upon r track का radius तो नहीं बदलेगा तो मैंने कहा किया दोनों को divide कर दिया तो fc divided by f dash c mr mr cancel आजाएगा तो v square upon v dash square v dash square v square v dash की value कितनी में तो v whole square fc divided by fc यह कितना बंदाएगा v square divided by four v square इसको cancel कर दो तो f dash c यहां पर और four fc देखिए यहां पर मैंने क्या गिया मेरे को reaction क्या मिलाता है solve करते हो f dash c equals to one by four तो इसको मैंने नहीं हा ले लिया उसको आ ले लिया तो f dash से क्या मिलेगा four fc के बादो मैं इस जो tendency कि force होगे हो क्या होगी तो चार गुना ज्यादा होगी पिछले वाले से मिन्स पॉर्ट रपल्ड एक बार फिर से देखते हैं जिसका यूज नहीं हो फिर क्या बोले जो मेरे वेलस्टी है तरन लेते वक्त क्या हो गई पहले से दुगनी होगे फिर मेरे को दुगनी होने के बाद उस वक्त का फोर्स लगाना है जो महिने लगाया जो साइकलिस्ट ने लगा तो सेंट्रिप्ल फॉर्स लगने वाला वहां पर हम सबको पता है क्यों कि वो टन ले रहा है मिन्स सर्कुलर रोड है एम इसकार अपन आर होती है तो एब डेस सी मिन्स जो रहा है उसको मैंने क्या लिखा एंड ओपेट कर रहा है कि मास और डिदेश तोन सेम रहे का मास और ट्रायकर रिदियस तो अब तसी एफ सी पान एब डेसी विसकार पन विड़ियो डेस क्या दा मेरा टू टाइम से वेलाशी ता जूने का दुगना तो सोल गया तो वी सकर अपन टू वी स्कार मिन्स फॉर वीसक इस पर आते हैं अपने कॉश्चन नमर टन्टीफर के पॉश्चन में थोड़ा इंट्रस्टिंग कुश्चन है देखा जाया तो कुश्चन नमर टन्टीफर कड़ी है और फाइटर एरोप्लेन फ्लाइंग इन दे स्काय डाइव दाइव स्पीड फ्री सिस्टी किलेमेटर पर अगर इसको चेंज करना है तो थ्री सिक्स्टी इन तू फाइब एटेन से मुल्टिक लाए होगा इटिंट तू जा मेंस ट्रेंटी जा मेंस हंड्रेड मेटर फर सेकंड मेरी क्या आ गई वेला सिटी आ गई है लगल वाटिकर सर्क्लीड रडिस 200 मेटर वाटिकर सर्कली में हो गूम रहा है विड़ा व्याइच सटी ने ट्स 75 मेंस इसका मास दिया होगा कितना 75 kg वाट कहीं विद विदा वैल्या भी आ लिए फोस्स विद वीचिद अपायले प्लीटे लेट्स इस जाप इन्स एट म हौई हाईस्ट पॉइंट पे क्या अलग होगा लगने वहलव फोर्स कितना हो एक्षर्ट हो इस वेग्जर्टेट फॉर्स बाइद पाइलेट तो रहे गा यहाँ पे इन दिश्कों रहुआ तरह लगेगा ऊपर की तरफ स्ट्रिंग तो नहीं है जो पीषूंर लग रहा है व अब भी इशने सकले मघूमरे पार ल memo बार फिक देंगे उसको तो मेरो इंड़योग पोर्स हो गा? पॉर्स एग्जर्टेट वो फिस्टेट कि दना होगा हो म zwar forье एंड़ी स्कॉर्र अप्ट आरमाइनस अंड होगा मेन स quando कि है उन्हूंत इतना हो गाय? यह पैङ दोनुब तो इसक recipro ऊंडे निशे डोनों का उप मिनने सिक्वणार और सिन इसीड आप UAपस्टर डियरख्षन दोनों को मैनस कर दो मिन वनमडिकटर अबर मैनन利 , तो Eman कि यतना है मेरा 75 वी इतना है mến 20 fruit अ कि जब इसको solve करो गया आप तो 00 cancel इसको solve करने पर आएगा एक साइड आएगा 3750 और यहां जाएगा 750 तो आप कहांसर आजाएगा 3000 Newton का force जो होगा वो एक्जर्ट करेगा 3000 Newton का force क्या करेगा वाइलेट एक्जर्ट करेगा highest point में बोला गया है तो उसके body को resolve करके देखिए ओके चलिया समझ गया यह question आते question number 25 के उपर question number 25 आपने question number one समझाना तो question number 25 same to same उसके जैसे question number 25 देखिए क्या लिगा अफ्रिक्शनल ट्रैक a b c d e ends in a circular loop of radius r same fictional ट्रैक दिया है ends in a circular लूप बोला है body slice down the track from a point which is at height of 5 cm इस बार height दी हुई है कितनी 5 cm की the maximum value of r of the body to successfully complete the loop same way case पिशली बार हम लोगो हैट चाहिए था अभी क्या चाहिए आर चाहिए तो successfully loop complete करने के लिए object को highest position पे तो होना ही पड़ेगा फिर से हम लोग आप ही क्या लगाए conservation of energy ट्रैक क्या है frictionless है प्रिक्शनल ट्रैक वेट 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 क्यूश्चन में करेक्शन है वहाँ फ्रिक्शनल लेस्ट ट्रैक आएगा करेक्शन करके लेजिए conservation of energy ओके एनरजी जो लूज हो रही है तो इनिशल और फाइनल क्या होगी सेम होगी तो आप इनरजी अपवांट ए बी सीटी दिया न हम लोग दो पॉइंट माने के लिए तो पॉइंट इस आप यहां पे देखी इसका गेट एमजी ऑपर जो लग रहा है आपनोर गितने हो जाएगे हाफ एमवी स्कवर सियव फ्लैस žाम कि एमजी ड डैमेटर है किया हैड कि दिनी है फुरी सरकल की डैमेटर है ये पुस्का कि हरम में में तो जीरो होंग होगे है कि एकितने हो होगे है हई ट्रिक इस ही सिट trembling होते है आप है रूट आर जी होती है ना प्लस एम जी डी ओके यह मेंटा एम जी एच इम इसको सॉल गरूंगा तो एम जी आर अपूल टू प्लस डी कितना है मारे टू आर होगा तो एक टू एम जी आर अब मेरे को क्या करना है मैं दोनगों साइट से एम जी कॉमल लेकर काट दिया तो आर बाइट्टू प्लस तू आर इकोल स्टू एच यह कितना मिल दा है है मेरा 2 by 5 into H 2 into H कितना है मेरा 5 divided by 5 5 5 cancels means 2 centimeter मेरे R के value वा गई को के एक बाद यहां पर ध्यान दीजिए कभी भी question में अगर frictionless दिया हो इस question में तो frictionless आएगा वो typing mistake है Frictional or frictionless आप दोनों में conservation of energy लगा सकते हो आप दोनों में conservation of energy लगा सकते हो इतना बात अगर कुछ ज्यादा information दी नहीं है तो हम लोग क्या करना है कि energy का concept लगा के question को solve करेंगे ओके चलिए changes कर लेना तो option D या पर क्या होगा आपका right answer होगा तो हमने आज क्या देखा हमने 25 questions देखे इसके तो हम जब next time मिलेंगे तो हम लोग फिर से circular motion के और अच्छे 25 questions देखेंगे ओके तो अगर आपको ये lecture पसंद आया तो हमारे चानल को like कीजिए subscribe कीजिए और ज्यादा से ज्यादा अपनों दोस्तों में share कीजिए जिन लोग की CT के exams है ओके थेंक्यू और कमेंड में बताईए हमको कि आपको ये lecture कैसा लगा